आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Discuss few applications of graphite. हमें यहाँ पे graphite के एप्लीकेशंस को डिस्कस करना है, मतलब graphite हम लोग कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं उसे डिस्कस करना है। सो graphite हमें पता है कि ये एक एलोट्रोप है कार्बन का। Graphite is an allotrope of of carbon. Carbon हमें पता है कि अलग-अलग फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। कार्बन डायमंड के फॉर्म में भी एग्जिस्ट करता है, कार्बन graphite के फॉर्म में भी एग्जिस्ट करता है, कार्बन फुलरीन के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। तो कार्बन के हमारे वेरियस एलोट्रोप्स है, तो उनमें से एक एलोट्रोप है graphite. अब graphite का हमारे पास बहुत वाइड यूसेज होता है। सबसे पहला यूज graphite का हो गया कि graphite को हम लोग यूज करते हैं पेंसिल के लेड में, used in making the lead of the pencil. Graphite को हम लोग क्या करते हैं, क्ले के साथ मिक्स करते हैं और इसे हम लोग पेंसिल की जो टिप होती है जिससे हम लोग लिखते हैं उसमें यूज़ करते हैं। वो जो पेंसिल की टिप होती है जिससे हम लिखते हैं पेपर पे, वो कुछ नहीं, वो graphite ही है, ठीक है, क्योंकि graphite काफ़ी स्मूथ होता है और वो पेपर पे अपना इंप्रेशन छोड़ता है, इसीलिए हम उससे पेंसिल, पेंसिल में यूज़ करते हैं, ठीक है। अब सेकेंड इसका एप्लीकेशन देख लेते हैं हम लोग। इसे हम लोग बैटरीज वगैरह में भी यूज़ करते हैं एज एन इलेक्ट्रोड। Graphite के हम लोग इलेक्ट्रोड बनाते हैं और इलेक्ट्रोलिटिक सेल्स में भी हम लोग graphite को यूज़ करते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो graphite है ये इलेक्ट्रिसिटी का अच्छा कंडक्टर होता है, इसीलिए इस प्रॉपर्टी को हम लोग यूज़ करते हुए इसे हम लोग बैटरीज वगैरह में भी यूज़ करते हैं और इसे इलेक्ट्रोड बनाते हैं और इलेक्ट्रोलिटिक सेल्स में यूज़ करते हैं। अब थर्ड पॉइंट देखेंगे अगर हम लोग, तो जो graphite है उससे हम न्यूक्लियर रिएक्टर में भी यूज़ करते हैं। न्यूक्लियर रिएक्टर में क्या होता है, हमारे जो एटम्स वगैरह होते हैं ना, उनसे क्या होता है, उनसे न्यूट्रॉन्स डिस्चार्ज होते हैं, ठीक है, और वो न्यूट्रॉन्स जो डिस्चार्ज होते हैं ना वो बहुत हाई स्पीड में डिस्चार्ज होते हैं, तो उनको स्लो डाउन करने के लिए हम लोग graphite का यूज़ करते हैं। अब फोर्थ यूज़ होता है graphite का कि हम लोग इसे यूज़ करते हैं as a solid lubricant. As a solid lubricant क्या होता है, हमारा जो graphite होता है, हमें, हमने बताया कि वो बहुत ज़्यादा स्मूथ होता है ना, सॉफ्ट होता है, और उसे हम इसीलिए as a solid lubricant use करते हैं मशीन्स की फ्रिक्शन को रिड्यूस करने के लिए। मशीन्स क्या होती है, जल्दी हीटअप भी हो जाती है, तो अगर हम लोग ऑयल्स यूज़ करते हैं ना तो वो ऑयल्स जल जाते हैं एक तरह से, लेकिन क्योंकि graphite हीट रेजिस्टेंट होता है तो वो एक अच्छा सॉलिड लुब्रिकेंट का काम करता है। तो ये कुछ यूजेस हो गए हमारे graphite के।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।